जय गुरुजी संगत जी। गुरुजी के परिवार, Guruji today blessings में आपका स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले गुरुजी की सत्संग और ब्लेसिंग संगत जी आप तक पहुंच सके। संगत जी, अगर आप अपना सत्संग गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर अपलोड करवाना चाहते हैं, पूरी दुनिया की संगत के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप अपना सत्संग वॉइस मैसेज के रूप में रिकॉर्ड करके हमें भेज सकते हैं ताकि हम गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर आपका सुंदर सा सत्संग अपलोड कर सकें। जय गुरुजी। आज के सत्संग का संगत जी आपने टाइटल देखा ना, ना गुरुजी को माना, ना गुरुजी को जाना, ना गुरुजी को क्या शुक्राना, सिर्फ एक ही काम, बड़े मंदिर जाकर लंगर खाना, फिर भी गुरुजी की blessings ही blessings. बहुत प्यारा सत्संग है संगत जी, ये बहुत प्यारा सत्संग है और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया है गुरुजी की बहुत ब्लेस और लाडली संगत है। London से, हाँ जी इंडिया से नहीं, London से सोनाली डे आंटी जी ने हमारे साथ सत्संग शेयर किया है। हाँ जी, London से सोनाली डे आंटी जी ने सत्संग शेयर किया है। मैं दिल से उनका शुक्राना करता हूँ कि उन्होंने गुरु जी से आज्ञा लेकर गुरु जी के इस प्यारे से चैनल पर अपना सुंदर सा सत्संग शेयर किया है। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरु जी।
ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। सबको मेरा सत सत प्रणाम, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना सब कुछ देने के लिए शुक्राना। मेरा ये पहला सत्संग है, आज से पहले मैंने ये कभी नहीं किया, पर अभी रिपीटेडली मुझे गुरु जी के मैसेजेस आ रहे हैं कि बेटा आप सत्संग करो, आपका सत्संग करने का टाइम आ गया है, आप सत्संग करो, सत्संग करके देखो। ये मत सोचो कि कुछ बड़ा होगा तो ही सत्संग करूँगी। आपके साथ डेली इतने इतने जो भी हो रहे हैं लोगों से शेयर करो, अपनी कृपा लोगों तक बताओ। तो इसलिए संगत जी आज मैं अपना एक सत्संग शेयर करने जा रही हूँ। ऐसे तो इतने सारे सत्संग हैं, डेली के ही इतने सत्संग हैं कि मैं जितना बोलूँ जितना बोलूँ उतना कम है। जितना गुरुजी को शुक्राना करूँ कोई उसका अंत ही नहीं है। शुक्राना तो एक बहुत ही छोटा शब्द है, बहुत बहुत एक छोटा शब्द है गुरुजी को हमारे हमारी तरफ से देने के लिए। हम तो कुछ बता ही नहीं सकते, एक्सप्रेस ही नहीं कर सकते गुरुजी क्या ताकत है, गुरुजी में क्या शक्ति है। वो तो पार ब्रह्म है, परमेश्वर है, परमात्मा है, क्रिएटर ऑफ this universe जिसे कहते हैं, lord of the lords, creator of the universe. sangat ji, मेरे से कोई गलती हो जाए तो प्लीज़ मुझे आप क्षमा कीजिएगा। आज ये मेरा पहला सत्संग है, मुझे एक्सपीरियंस नहीं है। मैं सुनती हूँ, रोज़ सत्संग सुनती हूँ, इतने प्यारे प्यारे सत्संग, इतने प्यारे प्यारे एक्सपीरियंसेस लोगों के सुनती हूँ। सुन के इतना मोटिवेशन, इतना अच्छा लगता है कि गुरुजी कितना ब्लेस कर रहे हैं लोगों को। ऐसे ही नहीं, इतनी भीड़ आ रही है गुरुजी के पास, भीड़ पे भीड़, लोगों को लोग बढ़ते ही जा रहे हैं, जिसको देखो। मैं आपको बता नहीं सकती, मेरे इतने फ्रेंड्स, इतने कलीग्स, जिसको देखो फेसबुक इंस्टा में सब गुरुजी को फॉलो कर रहे हैं। मैं अपनी मम्मी से कहती हूँ, मम्मी आज मैंने खोला, उसने भी गुरुजी का सत्संग करा रहे हैं, मेरी फ्रेंड खोला, उसके घर वो भी गुरुजी के फॉलो कर रही है, उसके घर में भी गुरुजी की फ़ोटो है। मेरे बच्चों के फ्रेंड्स की मम्मी है, उनके घर भी गुरुजी की, वो भी। मैंने कहा क्या हो रहा है ये, ये क्या चमत्कार है जो गुरुजी के इतने फॉलोवर्स हो गए हैं। तो संगत जी, मेरा सत्संग कुछ इस तरह है। मैं पर्सनली गुरुजी से मुझे पता नहीं कितने जन्मों का साथ है, वो तो हम कह ही नहीं सकते, पर जब से मुझे रियलाइज़ हुआ है, मैं 2017 से गुरुजी से जुड़ी हूँ। मेरा कुछ स्टार्टिंग का इतना कुछ ऐसा कुछ अल्टीमेट कनेक्शन जो कहते हैं वो नहीं है। जबकि मैं सत्संग सुनती हूँ, काफ़ी लोगों का ऐसे होता है कि विद इन टू मंथ्स इतना वो गुरुजी से कनेक्ट हो जाते हैं कि गुरुजी उनको पूरा फील करा देते हैं, उनको गुरुजी से टेलीपैथी हो जाती है, उनको गुरुजी से डायरेक्ट कनेक्शन हो जाता है, वो सब बातें कर सकते हैं गुरुजी से, गुरुजी से उनको आंसर्स मिलते हैं, सिग्नल्स मिलते हैं, विजन्स मिलते हैं, ड्रीम्स मिलते हैं। पर मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं था। संगत जी, मैं 2017 में जुड़ी। अपने मेरे ब्रदर इन लॉ, वो अपने फ्रेंड्स के थ्रू वो जाते थे छतरपुर बड़े मंदिर। तो उन्होंने एक दिन बोला कि आप लोग चलना चाहोगे मेरे साथ, मैं जा रहा हूँ छतरपुर, आप चलना चाहोगे? तो मैंने कहा चलो घूमते फिरते घूम आते हैं, क्या है मंदिर ही तो है, देखाते ये क्या है। कुछ मन में कोई भावना नहीं, कुछ नहीं, बस एक trip, kind of trip, let's go for an entertainment, just a kind of trip. मैंने कहा ठीक है घूम आते हैं, चलो देखते हैं। तो मैं अपने बच्चों के साथ और हस्बैंड के साथ गई। वो मेरे हस्बैंड और जो मेरे इन लॉज हैं, फैमिली है, मैं हस्बैंड से अब सेपरेटेड हूँ, डिवोर्स, तो वो भी एक मेरा एक बहुत बड़ा सत्संग है कि फैमिली में how I was trapped and I was struggling since last fourteen years, और वो मेरी एक लाइफ जर्नी कैसे गुरुजी ने एंड करी और मुझे कैसे उन तकलीफ़ों से निकाला, वो एक अलग सत्संग है। वो मैं अपने अगले सत्संग में शेयर करूँगी, वो मेरी एक लाइफ जर्नी। पर इस सत्संग में presently I was living with my husband, so मैं उनके साथ ही गई, हस्बैंड के साथ और मेरे इन लॉज फैमिली के साथ, मेरी सिस्टर इन लॉ, मेरी ब्रदर इन लॉ, हम सब गए मंदिर, बड़े मंदिर गए। हमने देखा इतनी भीड़ है, हमें कुछ पता नहीं था। मैं जब गई फर्स्ट डे मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था हो क्या रहा है। हमें गाड़ी अंदर लेके जाना अलाउड नहीं था, कहीं दूर पार्क करा।
फिर उन्होंने कहा कि आपको यहाँ सेवा मिलेगी, अंदर तक गाड़ी ड्रॉप कर देंगे, आप पैदल जा सकते हैं। तो हमने गाड़ी सेवा ली, कार सेवा ली, उन्होंने हमें अंदर ड्रॉप किया। फिर समझ नहीं आ रहा था हो क्या रहा है, लाइन लग के जा रहे हैं सब, जोड़े घर में जा रहे हैं, फिर वहाँ से जल प्रसाद मिल रहा है, फिर ऐसे लाइन लग के फिर लंबे लंबे एंट्रेंस हो रहे हैं, मतलब पूरा डिसिप्लिन, मतलब ऐसा ऑर्गेनाइज तो कहीं देखा ही नहीं था। गुरुद्वारों में भी जाते हैं, मैं मंदिरों में बचपन से जाती हूँ, मैं शिव जी की बहुत बड़ी भक्त हूँ, बचपन से शिव जी को फॉलो कर रही हूँ, बचपन से ही है पूजा पाठ, चर्च भी जाती थी जब मेरे बचपन में एग्जाम्स के रिजल्ट्स आते थे तब चर्च भी जाती थी। जीसस क्राइस्ट को भी बहुत माना है, कान्हा जी को भी माना है, जन्माष्टमी भी सेलिब्रेट करना, महाशिवरात्रि तो बचपन से ही शिवलिंग पे जल चढ़ाना, मम्मी के साथ शिवरात्रि पे मंदिर जाना, व्रत रखना, सब कुछ किया है। शुरू से मेरी फैमिली, मेरी मदर मेरी मदर फादर दोनों ही शुरू से ही पूजा पाठ में, मैंने शुरू से बचपन से ही ये सब देखा है, बचपन से देखा है। पर जो मेरी इन लॉज हैं वो थोड़े नास्तिक हैं, जैसे मेरी मदर इन लॉ वो कुछ पूजा पाठ इतना नहीं, बस थोड़ा अपना मंत्र कर लिया, कर लिया, थोड़ा आरती कर ली, जोत जला लिया, इतना कुछ है नहीं डीपली कनेक्टेड। तो मैं शादी के बाद थोड़ी स्पिरिचुअली डिसकनेक्ट हो गई थी। I got married in 2008 and it was a love marriage. So मैं थोड़ी स्पिरिचुअली डिसकनेक्ट हो गई थी and it was a love marriage. So मेरे मम्मी पे पापा से भी मेरे सेवन इयर्स तक कोई कनेक्शन नहीं था and it was a very bad phase of my life. तो उस टाइम में I gave birth to my two daughters, but हर तरफ से मेरे लाइफ में बहुत डाउनफॉल देखा मैंने, फाइनेंशियली कह लो, स्पिरिचुअली कह लो, everything. It's was not very bad phase. फिर जब दोबारा मम्मी पापा से रिकनेक्ट हुई आफ्टर सेवन ईयर्स, तब मेरी लाइफ में दोबारा ग्रोथ स्टार्ट हुई, स्पिरिचुअलिटी मिली, दोबारा समझ आया कि हाँ रिलीजियस होना है, पूजा पाठ करनी है, इन सब चीज़ों का बहुत महत्व है। वरना इन सात सालों में तो मैंने तो कभी जोत भी नहीं जलाई मंदिर में, कभी नहीं। I was so busy in my life. Actually I am a dentist, तो I got married at a very early age, like after my twelfth I dropped one year for my entrance exam, and after that it's all happened and I just went into this relationship, and I, I was attempting for my medical exams, but I didn't get, I didn't clear that exam. I attempted twice. I cleared the first part, but second part नहीं clear हुआ। तो फिर after marriage I joined the dental college, फिर फरीदाबाद तो मानव रचना डेंटल कॉलेज वो ज्वाइन कर लिया मैंने। ठीक है, एडमिशन ले लिया कि चलो डेंटल ही कर लेते हैं। ये एक अलग सत्संग है मेरी मैरिड लाइफ का, और कैसे गुरुजी ने मुझे वहाँ से कैसे निकाला, क्या क्या, वो मैं करूँगी शेयर।
अब करते करते सोचा तो मैंने इतना कुछ था कि सत्संग में आज पता नहीं क्या बताना है, क्या करना है, इतना कुछ पेपर पेन लेकर या लिख के बैठी कि ऐसे ऐसे बुलेट पॉइंट्स बना लेती हूँ, क्योंकि जब बोलूँगी तब सामने बुक कॉपी होनी चाहिए। पर आप मानोगे नहीं संगत जी, मैं कॉपी पेन खोल के बैठी हूँ और मैं बोल रही हूँ, पर मुझे कुछ नहीं <laughs> पता। मैं कॉपी पेन की तरफ मैं देख देखा भी नहीं, मेरे तो बस जो मन में आ रहा है, जो गुरुजी बुलवा रहे हैं वही बोले जा रही हूँ। समझ ही नहीं आ रहा बोलना क्या है और बोलवा <laughs> क्या रहे हैं, जो कर रहे हैं सब गुरुजी कर रहे हैं। शुक्राना गुरुजी, जय गुरुजी। हाँ, तो वो मेरी मैरिड लाइफ का वो मैं एक अलग सत्संग शेयर करूँ, वो एक बहुत बड़ा सत्संग है जो आगे पूरा होने वाला है, जो कुछ होगा उसका मैं वो तो मैं वेट कर रही हूँ, कुछ रिजल्ट्स आएंगे तो मैं वो एक बहुत बड़ा एक सत्संग है वो मैं करूँगी। पर गुरुजी ने मुझे बहुत दिनों से बोल रहे हैं कि तू कुछ बड़ा होने का वेट मत कर, अपनी जर्नी जब अब तक तूने जो करी है वो शेयर कर। तो हाँ, मैं बता रही थी कि मैं गुरुजी के मंदिर फर्स्ट टाइम गई अपने ब्रदर इन लॉ के साथ, तो बड़ा ऑर्गेनाइज सा लगा। ऐसा कभी देखा नहीं था डिसिप्लिन वे में कि किसी से बात नहीं करना, कुछ नहीं करना, बस सीधे सीधे चलना। हम गए अंदर, गुरुजी का दर्शन किया। हाँ, एक लगा कि हाँ, एक इट्स वेरी पीसफुल प्लेस, बहुत अच्छी एक बहुत एक अच्छी जगह है, सुकून है यहाँ, दिल को शांति मिल रही है। मैंने दर्शन किए, वहाँ बैठे, फिर हम लंगर करने गए। लंगर जो भी कहो बड़ा टेस्टी था, लंगर बहुत टेस्टी था। और उस टाइम मैं बहुत ओवरवेट थी और उस टाइम जस्ट मैंने एक्सरसाइज, जिम और डाइटिंग स्टार्ट करी थी, क्योंकि after two kids I have gain too much of weight, और तब मैं कार्ब्स नहीं खाती थी। और वो मेरा हो गया था कि जब गुरुजी के वहाँ लंगर करने गए तो उस दिन मैंने लंगर प्रसाद चखा, कार्बोहाइड्रेट्स खाए, तो इतना स्वाद लगा लंगर कि ऐसा कभी खाना खाया ही नहीं। तो फिर क्या हो गया, फिर मैंने बांध लिया कि हफ्ते में एक दिन मुझे कार्ब्स खाने हैं और वो कार्ब्स होगा <laughs> गुरुजी का लंगर प्रसाद। तो ऐसे हमने हर फ्राई हर थर्सडे हमने बांध लिया गुरुजी के मंदिर आना। तो उस टाइम तक 2017 तक मेरा एक छोटा सा क्लिनिक खुल गया था। तो क्लिनिक से काम ख़त्म करना, घर जाना, सब मिलना, हम सब मिल हम सबको मिल, मिल के हम सब मंदिर जाना और वहाँ पे मत्था टेकना। मेरा मोटिव होता था बस लंगर करना और आ जाना। इन बिटवीन क्या हुआ, गुरुजी को मानती थी, इतना कनेक्शन नहीं था। बस हमें होता था, मुझे तो ये होता था कि मेरा एक दिन है, मुझे कार्ब्स खाने हैं तो मैंने जाना है, एक दिन मेरा कार्बोहाइड्रेट का होता है, बहुत बढ़िया लंगर मिलता है, लंगर खाना है और आना है। मेरा बस एक ही मोटिव था संगत जी, गुरु जी मुझे क्षमा करना, Guruji we are so mean, हमारी कैसी थिंकिंग है, हम तो कनेक्ट ही नहीं हो पाते। शायद ये हमारे कर्माज होते हैं जो हमें इतनी जल्दी कनेक्ट नहीं होने देते गुरु जी से। कई संगत के बहुत अच्छे कर्माज होते हैं जो बहुत ईजीली कनेक्ट हो जाते हैं गुरु जी से, हमारे नहीं हैं ऐसे। हम तुच्छ प्राणी हैं, हम चाहते हैं, हम मटेरियलिस्टिक लोग हैं, हम खाना खाने जाते हैं। Feel so shame now, feel so shameful बताने में भी कि बस हम लंगर करने जाते थे। मुझे नहीं पता मेरे ब्रदर इन लॉ, मेरे सिस्टर इन लॉ, जो मेरे एक्स हस्बैंड, उन सब का क्या कनेक्शन बैठ रहा था, पर मेरा इतना कुछ डीप नहीं बैठ रहा था। पर एक बात बताऊँ मैं आपको संगत जी, उस टाइम जब मैं जाना शुरू हुई तब मुझे यूके शिफ्ट होने का प्लान हो रहा था कि नहीं, अब मुझे इंडिया में ये छोटा सा क्लिनिक है, इसको बंद करना है, मुझे अब यूके जाना है और मुझे यूके कोई मास्टर्स कोर्स करके फिर मैं वहाँ डेंटिस्ट्री एग्ज़ाम क्लियर करके वहाँ करूँगी। अब मुझे यहाँ इंडिया में नहीं रहना। मैं परेशान हो गई थी, एक तो अपनी जॉइंट फैमिली उनसे परेशान थी, उनसे बचने के लिए जा रही थी, प्लस ये इंडिया में गर्मी, वेदर, कोई रूल रेगुलेशन नहीं, क्लिनिक जाना तो फरीदाबाद के रोड्स आपको पता ही है, सड़कों में पानी भर जाना, फिर भी पेशेंट आ रखे तो स्कूटी पे जाना, फिर स्कूटी बंद हो जाना, ना ये डेली लाइफ से मैं तंग आ गई थी। I needed some change. तो इन बिटवीन मैंने गुरुजी के मंदिर भी जाती रही, इधर मैंने यहाँ का स्टेप भी स्टार्ट कर दिया कि नहीं यूके जाना है। मुझे कुछ नहीं पता, I never realise, मैं बस गुरुजी के मंदिर लंगर करने जा रही हूँ और गुरुजी मुझे ब्लेस करे जा रहे हैं और मुझे रियलाइजेशन ही नहीं है कि गुरुजी मुझे ब्लेस कर रहे हैं और एक एक रास्ता खोले जा रहे हैं यूके जाने का। यूके जाना before Covid was not a easy step, एक बहुत बड़ा स्टेप था मेरे लिए, because I was living in a joint family for around twelve years now, और उनको छोड़कर मेरे टू डॉटर्स हैं। When I were, when I moved to UK in 2019, my elder one, मेरी elder beti, she was around 10 and younger one is around 7. तो बहुत छोटे थे, उनको लेके एक स्टेप लेना लाइफ में एक, एक क्रूशियल पॉइंट पे, it was a very very difficult decision to make. But I was very, मेरा बहुत अच्छा माइंडसेट हो गया था कि नहीं, I want to go, मुझे यहाँ रहना ही नहीं है। जो मेरे एक्स हस्बैंड थे उनके, वो थोड़े एडमेंट थे कि नहीं ऐसे नहीं जा सकते, नहीं कर सकते, इतना इन्वेस्टमेंट लग जाएगा। मैंने कहा करेंगे, मेरे आप करो जितना कर सकते हो, बाकी my parents will do, जो करना करो, पर I want to go, मुझे जाना है। फिर उनको भी लगा कि हाँ, उनकी सिस्टर भी यहाँ रहती हैं, she is married here since last twenty five years, तो वो पहले आ चुके थे यूके। हम भी एक बार यूके घूमने आए थे 2019 में, तो फिर मुझे तो अच्छा लगा था। और मेरा ब्रदर भी यूके में है 2017 से, तो मुझे वहाँ से भी मिला कि मेरा भाई भी है तो मुझे भी जाना है, सारी दुनिया इधर उधर जा रही है, मैं and I was a topper since my childhood, तो मुझे लगा भाई सब जा रहे हैं तो मैं इतनी इंटेलिजेंट होके मैं अपना, मैं अपने कैरियर में क्यों ना आगे बढ़ूँ, मैं क्यों ना ट्राई करूँ यूके जाने का, it's better for me, for my future, for my kids future, so I should try. पर मुझे नहीं पता, मैं बस मंदिर जाती थी लंगर करने और यहाँ गुरुजी मेरे सारे काम करा रहे थे, एक बाई एक सारे काम होते गए, कुछ नहीं स्टेप रुका। सबसे पहले मैंने आइल्स एग्ज़ाम क्लियर अटेम्प्ट किया। आप मानेंगे नहीं, आइल्स के एग्ज़ाम के लिए मैं अपने, मुझे घर पे आके तो बिल्कुल जॉइंट फैमिली में पढ़ने का टाइम नहीं मिलता था। मैं अपने क्लिनिक में ही जब पेशेंट्स नहीं होते थे बैठ के पढ़ती थी, सब देखते थे मेरे अड़ोस पड़ोस से पढ़ती क्या रहती है। मैंने एक महीना कोई कोचिंग नहीं ली, बड़ी थॉरो पढ़ाई करी, क्लिनिक में बैठ गई जब टाइम मिलता था इन बिटवीन द पेशेंट्स और इन द फ्री टाइम।
और आप मानेंगे नहीं संगत जी, आइल्स जो एक टफ एग्ज़ाम है, मेरे कितने फ्रेंड्स, कितने कलीग्स I think दो दो तीन तीन चार चार बार अटैम्प्ट कर चुके हैं, नहीं होता। कोचिंग भी जाते हैं, नहीं होता। कईयों का हो भी जाता है। मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, मेरा हो गया, नहीं, ये सब गुरु जी की कृपा है। मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट में ही I got very good marks और मेरा हो गया। That was the first step UK जाने के लिए। फिर मेरा भाई एक एजेंट के थ्रू, एक मिस्टर कौशिक हैं कैलकाटा में, is a very helpful person, उसके थ्रू वो उसने अपना एडमिशन कराया था लेस्टर में, वो उस, उन्हीं के थ्रू गए थे। तो मेरे पेरेंट्स ने भी उन्हीं का सजेस्ट किया कि तुम भी इन्हीं से कांटेक्ट करो, ये तुम्हें हेल्प कर देंगे जाने में। तो मेरे पेरेंट्स ने हम मैं कैलकाटा गई, मेरे पेरेंट्स कैलकाटा में, मैं कैलकाटा गई, उनसे मिली एक बार। उन्होंने कहा या you should go, मैंने कभी किसी डेंटल स्टूडेंट को नहीं भेजा, इंजीनियर्स को भेजता हूँ, तुम्हें अगर जाना है तो मैं तुम्हारे लिए फ़र्स्ट टाइम अटैम्प्ट करूँगा, कोर्सेज बताता हूँ क्या कोर्स कर सकते हो, क्योंकि डायरेक्ट तुम वहाँ जाके कोई कोर्स करके ही तुम वहाँ डेंटल एग्ज़ाम क्लियर कर सकते हो, वरना ऐसे बैठ के यहाँ से डेंटल एग्ज़ाम क्लियर करना इज़ वेरी टफ। आया था ठीक है। फिर मैंने masters in dental public health का कोर्स सिलेक्ट किया। I applied for the visa and everything. मैं कुछ नहीं, मैं तो बस गुरुजी के घर यहाँ लंगर करने जा रही थी और गुरुजी ने मेरा वीज़ा सब कुछ कर दिया। And in 2019 September I move to Sheffield. और इन बिटवीन मैं 2017 से 2019 गुरुजी के मंदिर on and off on and off जाना होता ही रहता था। हर हफ्ते जाना, नहीं तो टू वीक्स में जाना। और मुझे कुछ पता ही नहीं, गुरुजी ब्लेस करे जा रहे हैं। उधर मेरा क्लिनिक भी अच्छा चलने लग गया था। यहाँ से मूव होने से पहले क्लिनिक भी गुरुजी ने सेल करवा दिया, क्लिनिक सेटअप भी गुरुजी ने करवाया था, सेल भी गुरुजी ने करवा लिया टाइम से। मुझे कुछ रियलाइज ही नहीं हो रहा, गुरुजी ब्लेस करे जा रहे हैं, सारा काम होए जा रहा है। And I told you I was overweight, I was like 75 और गुरुजी के पास जाना स्टार्ट हुई within two three months I was like around 52 kgs। Weight भी कम हो गया, जो मैं इतने टाइम से कोशिश कर रही थी नहीं हो रहा था। ये तो छोटी छोटी चीज़ें हैं, अब क्या ही बताऊँ। फिर मैं 2019 यहाँ शेफील्ड मूव हुई, मेरे एक्स हस्बैंड और मेरे किड्स वहीं थे। मेरे किड्स को छोड़ के आना, बच्चों को छोड़ के आना इज़ वेरी टफ। छोटे बच्चों को आई क्राइड अ लॉट, पर मैं दिल मजबूत करके गई कि नहीं तुम जाओ, you try, बच्चों ने तो आ ही जाना है, अभी नहीं तो कभी। तो फिर मैं शेफील्ड गई। शेफील्ड में मैंने अपना सितंबर 2019 में गई, मैं 2-3 महीने रही। फिर मैं दिसंबर में विंटर वेकेशंस थे, क्रिसमस के हॉलीडेज़, मैंने कहा ये टाइम है इंडिया चली जाती हूँ बच्चों से मिलने के लिए। और आप मानेंगे जब मैं एयरपोर्ट में खड़ी हूँ, मैनचेस्टर एयरपोर्ट पे इंडिया आने के लिए, तब फाइनेंशियली अब अब देखो यूके मूव होना है, इतने पैसे इन्वेस्ट हुए हैं, तो फाइनेंशियली तो फिर अभी सितंबर में गई हूँ, फिर दिसंबर में मैं आ रही हूँ बच्चों के लिए, तो मेरे दिमाग में चल रहा था एयरपोर्ट पे खड़े होके कि मैं दोबारा कैसे, दोबारा भी आने का मन होगा, मेरे ईस्टर ब्रेक भी है, ईस्टर ब्रेक में पर इतना तो हम अभी फाइनेंशियली मैं I am not earning, मैं पढ़ रही हूँ तो I can't ask my ex husband की भाई बार बार टिकट करा दो, मम्मी पापा से भी लेना अच्छा नहीं लगता। पर मैं अगर ईस्टर हॉलीडेज़ में आ जाती तो कितना अच्छा होता, बच्चों से दोबारा मिल लेती। मन तो करता ही है, <laughs> माँ हूँ तो बच्चों से पहली बार दूर गई हूँ। तो दिसंबर का तो मैं आ ही रही थी, सोच रही थी अगर कुछ पता नहीं यार क्या होगा, ईस्टर में आ पाऊँगी नहीं आ पाऊँगी। आना तो बहुत मुश्किल है क्योंकि अभी दिसंबर की इतनी टिकट्स इतनी एक्सपेंसिव हैं। उसके बाद हमें अगर मैं ईस्टर का सोचूं तो ईस्टर तो और भी महंगा मिलेगा। मैंने कहा चल कोई नहीं, छोड़ो इतना क्या सोचना, तू लाइन में तो लग, तू बोर्डिंग वोर्डिंग करा, बात की बाद में देखेंगे, अभी तो जाओ, अभी तो जाके बच्चों से मिलो, उनको सरप्राइज़ करो। मैंने बच्चों को बताया भी नहीं था कि I am coming. तो मैं वहाँ लाइन में खड़ी थी तो अचानक से आप मानेंगे मैं एमिरेट्स में फ्लाई कर रही थी, अचानक से एक बंदा आया, कहता आप लोग सब लाइन में खड़े हैं, एक ना ऑफ़र है। मैंने कहा क्या ऑफ़र है? कि अगर आप दो घंटे वेट कर लें, अगर आप दो घंटे वेट कर लें तो हम आपको एक और फ्री टिकट दे देंगे नेक्स्ट टाइम जर्नी के लिए, अप एंड डाउन, जो कि वैलिड है अंटिल टू थाउजेंड और टू थाउजेंड नाइनटीन की बात है, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। अगर आप दो घंटा वेट कर लें इस फ्लाइट में, आप अगर ना बोर्ड करें, अगर आप दो घंटा वेट कर लें, दो घंटे बाद वाली फ़्लाइट है, उसमें हम आपको लॉन्च भी देंगे, आप बैठेंगे तो फिर मैं आप, हम आपको वो दे देंगे। मैंने कहा ये क्या है? मैंने कहा दैट्स वेरी गुड, पर मुझे कुछ नहीं पता कि गुरुजी कर रहे हैं। ना मैंने गुरुजी को शुक्राना किया, ना मैंने गुरुजी को याद किया, क्योंकि मुझे पता ही नहीं he is blessing me because I am not yet connected. ये तो मेरे कनेक्शन से पहले की blessings है गुरुजी की, जो मैं अब रियलाइज़ करती हूँ, ये सब गुरुजी ने किया है and I didn't even realise. I thought wow यार मैं तो बहुत लकी हूँ, अभी मन में सोच ही रही थी और मुझे ईस्टर की तो टिकट मिल गई फ्री, मेरे तो बच गए अराउंड वन लाख रुपीज़, मैं फिर आ जाऊँगी। I was so happy. मैंने कहा दो घंटे बैठने में क्या है, I will sit. मैंने कहा यस I will accept. तो पर मैं बैठ गई और जैसे मैं दो घंटे बाद बोर्डिंग करने गई, मुझे लॉन्च वॉन्च मिला, आराम से बैठी, खाया पिया करने की, उन्होंने एक और मुझे कूपन दे दिया कि you use this coupon number and next time you will get your free flight. I thought वाह यार ये तो बहुत ही अच्छी बात है, I am so lucky. मैंने कहा ठीक है। फिर मैं इंडिया आई, बच्चों को सरप्राइज़ किया, इंडिया के साथ बच्चों के साथ टाइम स्पेंड किया, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, बच्चे बहुत खुश हुए। फिर मैं वापस गई तो बड़ा दुख हुआ। मैंने कहा चल कोई नहीं, अभी आना ही है ईस्टर में, अभी मार्च में फिर आ जाना है, ईस्टर ब्रेक हो जाएगा। पर वहाँ जाते ही क्या हुआ, मेरा जो कोर्स है आपको पता ही है 2019 एंड में, और हमारा कोविड आ गया था। It is a very major breakdown. जो मेरा कोर्स था वो फुल टाइम से ऑनलाइन हो गया। फिर मैं जैसे ही वहाँ गई, मेरा ऑन थोड़े महीने नॉर्मल चला, फिर मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी में आई थिंक एवरीथिंग कोविड हो गया, तो फिर सब कुछ शट डाउन होने लग गया, एकदम से हबड़ दबड़ मच गई। तो मैंने कहा, लोगों को फ़्लाइट की टिकट्स नहीं मिल रही थी, सब मेरे यूनिवर्सिटी से सब व्हाट्सएप में ग्रुप करे कि हम तो इंडिया भाग रहे हैं, इंडिया भाग रहे हैं, यहाँ यूनिवर्सिटी बंद हो जाएगा, सब ऑनलाइन हो गया है, ऑनलाइन हो गया तो हम इंडिया से भी पढ़ लेंगे, यहाँ बैठ के हम अपनी रूम की फ़ीस क्यों दें, रूम की फ़ीस जबकि मेरी अकोमोडेशन फ़ीस हमने पहले से ही वन ईयर की एडवांस में दे रखी थी। तो मुझे लगा अकोमोडेशन हमने तो पे कर रखा है, हम वापस चले जाएंगे तो फिर हमें पैसे कैसे मिलेंगे, it's a lot of amount, क्योंकि हम यूनि-, मैं यूनिवर्सिटी के अकोमोडेशन में रह रही थी, I was not living in a small accommodation outside the university which are much cheaper as compare to the university accommodation. तो मैंने कहा नहीं, ऐसे तो फिर बच्चे भाग रहे थे टिकट्स करा करा के, लोगों को टिकट्स नहीं मिल रही थी, और लकीली मेरे पास तो ऑलरेडी टिकट था। मैंने कहा okay I will use this coupon और मैं भी चली जाऊँगी। और वो टिकट्स था अप एंड डाउन का, मेरा वन वे था, तो मैंने भी टिकट बुक कराई, मैं इंडिया आ गई। और यहाँ पे हो गया lockdown, and with in lockdown मैंने फिर लॉकडाउन में थोड़े दिन में अपने यहाँ पे रही इन लॉज के घर, फिर मैं अपनी मम्मी के घर कैलकाटा चली गई। वहाँ पे I stayed for a year, I stayed for a year. वहाँ पे मेरा कोर्स मैंने ऑनलाइन ही ख़त्म किया, और मेरा जो वीज़ा था with the course, with one year course, the visa was for one and half years. और मैं 2018 में गई थी एंड 2019 में गई थी, और 2019 से संगत जी मेरा वीज़ा लगा था until two thousand twenty twenty one, twenty one March I guess, March या मई शायद, हाँ ऐसे ही कुछ लगा था। तो फिर यहाँ पे मेरा पूरा एक साल तो पहले तो ये प्लान था कि बस कोर्स करने जाऊँगी, वहाँ साथ के साथ कोई जॉब ढूंढ लूँगी, कुछ ना कुछ अपॉर्चुनिटीज़ एक्सप्लोर हो जाएंगी यूके जाने का, तो ये एम था। पर यहाँ तो सारा उल्टा ही हो गया। यूके का कोर्स लिया लेकिन किया सारा कोर्स कंप्लीट तो मैंने अपने घर बैठ के, इंडिया बैठ के ऑनलाइन कोर्स हो गया, ये तो पूरा ही बेकार हो गया। और जो मेरी संगत जी, जो मैंने अकोमोडेशन की फ़ीस दी थी वो तो मेरी रिटर्न आ गई थी, क्योंकि मैं वापस आ गई थी, वो भी गुरुजी ने कराई, गुरुजी की ब्लेसिंग है, शुक्राना गुरुजी, हमें कुछ नहीं पता होता, गुरुजी की ब्लेसिंग होती है, सब होता है। तो फिर क्या हुआ संगत जी, मेरा तो सारा रियून हो गया। यहाँ पे मैं घर बैठूँ, एक एक दिन मुझे भारी लगे। मैंने कहा कोर्स कंप्लीट हो गया, अब यूके कब जाऊँगी वापस, यूके कब जाऊँगी वापस, ये तो सब बेकार हो गया, मेरा तो वीज़ा ही ख़त्म होता जा रहा है, ये क्या होगा, मेरा तो वीज़ा ही ख़त्म होता जा रहा है, मेरा तो वीज़ा ही ख़त्म होता जा रहा है, ना यहाँ बैठ के तो ना मुझे जॉब मिलेगी ना कुछ मिलेगा, बस रोज़ भगवान को प्रेयर करना, भगवान को, भगवान मेरा वीज़ा लगा दो, कहीं जॉब लगा दो, भगवान मेरा वीज़ा लगा दो, कहीं जॉब लगा दो, मेरा वीज़ा लगा दो, कहीं जॉब लगा दो। इन बिटवीन क्या हुआ था संगत जी, जो मेरे एक्स हस्बैंड है वो मेरे वहाँ यूके जाने के सिक्स मंथ्स बाद, लाइक मैं सितंबर टू थाउजेंड में गई थी, वो फेब्रवरी मैं जैसे मार्च में आई थी ना यहाँ पे 2020 में, वो फरवरी 2020 में मे-, मेरे ऊपर डिपेंडेंट वीज़ा लगा के वो चले गए थे यूके। वो यूके जाके वहाँ पे अपनी सिस्टर के घर रह के छोटी मोटी जॉब कर रहे थे क्योंकि उनके डिपेंडेंट वीज़ा लग गया था। तो यहाँ पे जैसे मैं कोविड जैसे ही ख़त्म हुआ, फिर मैंने सोचा कि चलो अब जाते हैं यूके। तब तक मेरे हस्बैंड ने यहाँ London में घर रेंट में ले लिया था। शेफ़ील्ड से अब मूव होने का प्लान हो गया था। तो शेफ़ील्ड में मेरा जितना भी सामान था वो अपने ब्रदर इन लॉ, अपने जीजू जी, जीजू के साथ जाके मेरा सारा सामान ले आए थे London वाले घर में। तो हम हैरो में शिफ्ट हो गए, तो वो वहाँ सारा हमारा मेरा सामान शेफ़ील्ड से खाली करके ले आए थे, रूम में जितना भी सामान था। और मैं अकोमोडेशन के पैसे तो मिल ही गए थे वापस, तो ठीक है। तो मेरा जो असली सत्संग है अब शुरू होता है। ये तो वो वाला पार्ट है सत्संग का जो मैं गुरुजी से जुड़ी हूँ, पर मुझे कुछ रियलाइजेशन नहीं है जो गुरुजी मेरे लाइफ में क्या क्या धीरे धीरे चेंजेस ला रहे हैं, क्या क्या कर रहे हैं। तो जो वन ईयर था कोविड का 2020 का, उसमें तो मैं कहूँगी पूरी डिस्कनेक्ट ही हो गई थी गुरुजी से। मुझे कुछ आइडिया, मैं नॉर्मल भगवान की पूजा करती थी, हाँ दिन रात करती थी कि भगवान मेरा वीज़ा लगा दो, मेरी जॉब कर दो, मैं कैसे भी London वापस चली जाऊँ, सारे कोर्स के 25 लाख रुपए बर्बाद हो जाएंगे, तो कोविड आ गया, सब बर्बाद हो गया। पर मैं गुरुजी से कम्प्लीटली डिस्कनेक्टेड थी क्योंकि अब मंदिर भी नहीं जाना हो रहा था क्योंकि मैं कैलकाटा चली गई थी, वैसे भी कोविड में मंदिर तो वैसे ही बंद हो गए थे, बड़े मंदिर। तो अब तो बिल्कुल ही डिस्कनेक्ट, कोई कनेक्शन ही नहीं गुरुजी के साथ। पहले जो थोड़ा बहुत था मंदिर जाने से, अब तो वो भी नहीं है और मुझे कुछ पता भी नहीं गुरुजी मुझे क्या ब्लेस कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। तो फिर 2021 में, 2021, 2020 पूरा मैं इंडिया रही और 2021 मा-, जुलाई में मैं इंडिया वापस आई। 2021 जुलाई में मैं इंडिया, इंडिया से, सॉरी, मैं इंडिया से यूके वापस आई। तो मेरे हस्बैंड ने मुझे, पर वहाँ से क्या था, ये सिस्टम था कि तब तुम डायरेक्ट आ ही नहीं सकते घर, तुम्हें क्वारंटीन करना पड़ेगा, 10 दिन क्वारंटीन का। तब क्वारंटीन के लिए भी बड़ा पे किया होटल में। तो तब मैं जब आई तो मैं अपने बच्चों का वीज़ा लगा के अपने बच्चे अपने साथ लेके आई कोविड के बाद जब भी आई यहाँ पे। तो तब मुझे ये था कि चलो at least my kids are with me, अब मुझे उनको यहाँ छोड़। पर गुरुजी ने ऐसा किया कि आप देखिए संगत जी, गुरुजी ने ऐसा किया कि मैं वहाँ से चली थी मन में रोते रोते कि बच्चों से कैसे रहूँगी, बच्चों से कैसे दूर रहूँगी, बच्चों को, छोटे बच्चों को छोड़ के जा रही हूँ। गुरुजी ने ऐसा किया, बच्चों से खाली मैं मुश्किल से हार्डली 2 या 3 मंथ्स दूर रही हूँ, क्योंकि मैं 19 में सितंबर में आई, दिसंबर में फिर चली गई, फिर मार्च में फिर गई, दिसंबर मतलब सितंबर, अक्टूबर, नवंबर 2 महीने, दिस-, दिसंबर पूरा यहाँ रही, फिर जनवरी फरवरी 2 महीने, मुश्किल से 4 महीने, फिर नवंबर वहाँ, फिर मार्च में वहाँ गई 2020 में, फिर तो कोविड ही हो गया, फिर तो पूरा कोविड में बच्चों के साथ थी। और जब वहाँ वापस आई London तो फिर मैं बच्चों को साथ लेके या उनका वीज़ा लगा के, डिपेंडेंट वीज़ा। तो मतलब गुरुजी ने ऐसे ब्लेस किया कि ले तेरा कोर्स भी हो जाएगा, तो तुझे बच्चों को, बच्चों के साथ ही रह के तेरी पढ़ाई भी हो जाएगी, तेरा कोर्स भी हो जाएगा, तेरा वीज़ा <laughs> कुछ बर्बाद नहीं जाएगा। ऐसा ब्लेस किया। और मैं इतनी नादान, इतनी बेवकूफ़, मुझे कुछ रियलाइजेशन ही नहीं है मुझे क्या मिल रहा है, क्या ब्लेसिंग मिल रही है। ठीक है, मैं यहाँ आई, यहाँ होटल में मुझे क्वारंटाइन करना था, दस दिन मैं बच्चों के साथ क्वारंटाइन किया मैंने यहाँ पे होटल में। सॉरी संगत जी, मेरा सत्संग अगर थोड़ा लंबा हो रहा है, पर इतने सत्संग है, पर ये वाला सत्संग मैं ट्राई करती हूँ जितना कम टाइम में कंप्लीट कर सकूँ। सत्संग तो अनलिमिटेड है, पर ये मेरा वो टाइम है जब मुझे रियलाइज़ होता है कि हाँ गुरुजी हैं। तो मैं वहाँ होटल में दस दिन क्वारंटाइन करती हूँ, दस दिन में मैं ऑनलाइन ना सारे जॉब्स अप्लाई करना स्टार्ट कर देती हूँ। मैं एज I am dentist, पर मैं यहाँ पे एग्जाम्स क्लियर नहीं हुआ, डेंटिस्ट का तो काम नहीं कर सकती, तो मैंने इन बिटवीन डेंटल हाइजीनिस्ट के लिए अप्लाई करा हुआ था, पर मेरा लाइसेंस आया नहीं था। मैंने वो इंडिया से ही अप्लाई करवा दिया था गुरुजी ने, पर मुझे पर वो उसका भी लाइसेंस रजिस्ट्रेशन आया नहीं था, उसके एप्लीकेशन फॉर्म। तो मैं डेंटल हाइजीनिस्ट और प्लस डेंटल नर्स के लिए जॉब ऑफर, जॉब के लिए अप्लाई करने लगी। तो वो बहुत एक होटल में बैठ के मैं पूरा दिन यही करना, मैंने इधर करना कॉल उधर करना, तो सब मना कर देते कि आप इंडिया से आ रहे हो, आपको यहाँ का कोई एक्सपीरियंस नहीं, यूके एक्सपीरियंस ज़ीरो है, तो हम आपको नहीं दे सकते, आपको अभी जॉब नहीं मिल सकता। और नर्सिंग करना है तो आपको नर्स का कोर्स दोबारा से ज्वाइन करना पड़ेगा, डेंटल हाइजीनिस्ट का तो आपके पास अभी रजिस्ट्रेशन भी नहीं आई, तो हम तो आपको जॉब दे ही नहीं सकते। और वैसे भी आ भी जाएगी तो आपको बहुत मुश्किल है मिलना जॉब, क्योंकि आपके पास यूके का ज़ीरो एक्सपीरियंस है। आपको ऐसे ओवर क्वालिफाइड डेंटिस्ट अगर हाइजीनिस्ट काम करे तो उनको कोई हायर नहीं करता। तो I was so disheartened. मैंने कहा यार पूरा एक साल वहाँ बैठ के इतनी पूजा पाठ करी कि वीज़ा हो जाए, वीज़ा नहीं तो यार जॉब ही लग जाए, यहाँ आके ट्राई कर रही हूँ, वहाँ से भी इतना ट्राई किया, कुछ हो ही नहीं रहा, कोई रास्ते ही नहीं खुल रहे। I was very upset one day during the quarantine. तो मैं एक दिन बैठ के अपना फ़ोन देख रही थी, तो अचानक से फेसबुक से गुरुजी की फ़ोटो I, and my mind was like, ऐसे कुछ स्ट्रक हुआ दिमाग में, गुरुजी, हाँ यार मैं गुरुजी को कैसे भूल गई यार, एक डेढ़ साल पूरा कहाँ रही और गुरुजी मेरे दिमाग से ही निकल गए यार, मैंने गुरुजी को कभी याद ही नहीं किया, ये कैसे हो सकता है। मैंने कहा हे प्रभु, हे गुरुजी, अगर आप हो ना सच्ची में, मुझे इस सिचुएशन से निकाल दो, मुझे इंडिया वापस नहीं जाना, आप हो ना गुरुजी, आप प्लीज़ मेरा साथ दो। मैंने इतने भगवानों की पूजा पाठ करी है पूरे लॉकडाउन में, मैं आपको भूल गई, अब आज मेरी बुद्धि दिमाग सही जगह पे आया है, प्लीज़ गुरुजी आप मुझे इस सिचुएशन से निकाल दो, कोई मेरे जॉब का आप करा दो। मैंने बस इतना प्रेयर किया। नेक्स्ट डे मैं होटल से मेरा क्वारंटाइन ख़त्म हुआ, घर आई। घर आके मेरे हस्बैंड ने छोटे छोटे कार्टन्स में मेरे सारे शेफील्ड का सामान रखा हुआ था, तो मैं घर आई तो उस, उन्होंने तो घर सेट नहीं करा था, पूरा एक घर क्या वो पूरा सामान ही बिखरा पड़ा था, पूरा घर ही मुझे सेट करना था कि it was just like a room with all the mess. तो मैंने कहा ठीक है। मैं अगले दिन वो तो अपने काम पे चले गए, मैंने कहा चल कोई बच्चे, बच्चों का तब स्कूल में एडमिशन नहीं हुआ था, दे वर विथ मी, मैंने कहा चलो मिलके हम तीनों घर ही सेट कर लेते। तो मैंने अपने कार्टन सारे खोलने शुरू किए, तो उसमें मैंने जो मेरा एक मंदिर का जो सामान था थोड़ा सा मैं शिफर्ड लेके गई थी, उसमें मुझे गुरुजी का एक लॉकेट स्वरूप मिला।
और मैं तब गुरुजी के मंदिर जाती थी और मेरे ब्रदर इन लॉ ने मुझे शायद ये दिया था लॉकेट स्वरूप, या मेरे मंदिर में था वहाँ फरीदाबाद वाले, मुझे नहीं पता। मैं यहाँ, यहाँ भी लेके आई थी शेफील्ड में गुरुजी के लॉकेट स्वरूप को अपने मंदिर में रखा था, पर मुझे कोई रियलाइजेशन नहीं है। वो बस ये था कि जैसे भा-, बाकी भगवान की मूर्तियाँ आई हैं, एक मंदिर होना चाहिए बस रूम में, उसमें गुरुजी की भी लॉकेट स्वरूप। तो मुझे रियलाइज, और जब यहाँ पे आके मैंने जब खोला और मुझे लॉकेट स्वरूप दोबारा मिला, आई रियलाइज्ड कि yes Guruji you are blessing me, Guruji मेरे घर आ गए हैं। फिर मैंने यहाँ पे अपना पूरा घर सेट किया, गुरुजी का वो छोटा लॉकेट स्वरूप मैंने मंदिर में रखा। फिर आप मानोगे संगत जी क्या हुआ, मैं 7 जुलाई को यहाँ आई हूँ और विद इन अ वीक मेरा हाइजीनिस्ट का रजिस्ट्रेशन आ जाता है, जो मेरे 1.5 साल से अटका हुआ था। गुरुजी शुक्राना गुरुजी, मैं आपको बता नहीं सकती, इतनी ब्लेसिंग है गुरुजी की, इतनी ब्लेसिंग है। मेरी हाइजीनिस्ट का रजिस्ट्रेशन आ जाता है। हाई, I was so, मतलब मैं खुशी के मारे बता नहीं सकती मैं क्या करूँ, मेरा रजिस्ट्रेशन आ गया। फिर मेरा रजिस्ट्रेशन आ गया तो ठीक है, फिर मैंने सबको और कॉन्फिडेंटली कॉल करना शुरू किया कि भाई मेरा तो रजिस्ट्रेशन है मेरे पास, आप मुझे जॉब दो। पर तब भी कोई जॉब देने को राज़ी नहीं था क्योंकि मेरे पास वो नहीं था, एक्सपीरियंस नहीं था यूके का। मैंने कहा ठीक है एक्सपीरियंस नहीं है तो छोड़ो, अब नर्स ही कर लेते हैं, हाइजीनिस्ट का छोड़ो। तो मैंने एक नर्सिंग का कोर्स ज्वाइन कर लिया और एक जगह मैं एक हफ्ते के लिए एज अ नर्स लग गई। नर्स में क्या होता है, बेसिक काम होते हैं, यहाँ इंडिया में तो हम डेंटिस्ट हैं, नर्स में होवरिंग करो, वैक्यूम करो, इंस्ट्रूमेंट्स क्लीन करो, डेंटिस्ट को असिस्ट करो। मतलब एक हफ्ता मैंने वो काम किया, पर मुझे अच्छा नहीं लग रहा था संगत जी अंदर से कि what I am doing, ये करने थोड़ी ना यूके आई हूँ। पर मुझे अंदर से खुशी भी थी कि चल, I was satisfied कि चल घर तो नहीं बैठी, गुरुजी ने कुछ तो काम दिया करने के लिए। मैंने कोई कंप्लेन नहीं करी, अंदर से मुझे फील हो रहा था कि no this is not my job, ये मेरे लायक जॉब नहीं है, क्योंकि कई बार डेंटिस्ट डांट भी देता था कि डस्टबिन खाली कर दो, ये कर दो, ये कर दो। ये इतने अच्छे डेंटिस्ट नहीं मिले मुझे तब, एक अच्छी मिली थी, एक नहीं मिली थी, पर वो दिन 2 वीक्स मैंने बस वो काम किया। ठीक है, अब इन बिटवीन मैं इधर उधर अप्लाई करती रहती थी, वहाँ पे भी बैठ के काम पे, पर I was happy, मैं अप एंड डाउन भी कर रही थी, I was spending my travel expenses. पैसे मुझे अर्निंग कहीं से नहीं हुई थी, उन्होंने कुछ प्रॉमिस भी नहीं किया था कुछ देंगे नहीं देंगे, पर मुझे बस ये था कि चल जॉब मिल गई है, I am getting some experiences, मुझे समझ आ रहा है यहाँ का क्या, क्योंकि यहाँ कभी मैं डेंटल प्रैक्टिस के अंदर गई ही नहीं हुई हूँ, क्योंकि एटलीस्ट मुझे गुरुजी ने एक डेंटल प्रैक्टिस के अंदर तो घुसा है, नर्स है तो क्या हुआ, देख तो पा रही हूँ डेंटिस्ट क्या कर रहा है, पेशेंट के साथ कैसे इंटरेक्ट कर रहा है, चीज़ें तो समझ आ रही हैं। मैंने कहा कोई बात नहीं, समझ आ रहा है ना, यही बहुत है, कुछ नहीं होता, गुरुजी ने जो दिया उसमें खुश रहो, घर में तो नहीं बैठी, निकाला तो सही, कहीं तो एंट्रेंस दी है। I was very positive. मैं गुरुजी का thank you कर रही थी, thank you गुरुजी, आपने कोई रास्ता तो खोला, मुझे कुछ पैसों का भी कुछ नहीं था, कोई दे ना दे, I was not expecting anything, मुझे बस ये था कि I am getting some experiences. और आप मानोगे संगत जी क्या हुआ, एक दिन मैं घर आती हूँ, अगले दिन मुझे काम पे जाना है, जिस क्लिनिक में मैं ज्वाइन किया हुआ था। पहले एक क्लिनिक पे किया था, वो मैंने छोड़ दिया एक हफ्ते में because she was very ill treating me, so I didn't like that. फिर मैंने एक और जगह ज्वाइन किया, वो डेंटिस्ट ठीक थी, उसके साथ अच्छी थी, वो बड़ी अच्छी काइंड थी। तो वहाँ पे मैं अगले दिन मुझे जाना था, तो मुझे शाम को एक एजेंसी से कॉल आता है और मुझे पता नहीं मैंने कब इस एजेंसी को कॉल अप्लाई किया था। कहते कि आप आ, सोनाली बोल रहे हैं? मैंने कहा yes I am speaking. Would you like to work for me as a locum, as a dental hygienist in Staines? और मेरे तो पैरों तले ज़मीन खिसक गए। मैंने कहा ये क्या बोल रही है, मुझे सीधा डेंटल हाइजीनिस्ट का ये, इसको कैसे नंबर मिल गया मेरा? हो सकता है मैंने कभी ऑनलाइन अप्लाई किया। मैंने कहा ये क्या बोल रही है कि मैं काम कर सकती हूँ। मैंने कहा how come I work because I have no UK experiences and I have been trying for so many places and everyone is asking me you can't work because you have zero UK experience. तो आप कैसे कह सकते हो कि मैं आ, काम कर लूँ? कहते कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हमें कुछ नहीं चाहिए, आप बस अपना जीजीसी रजिस्ट्रेशन नंबर भेज दीजिए और एक इंडेमनिटी करा लीजिए और एक डीबीएस चेक करा लो और एक अपना इंडेमनिटी ले लो, तो आप कल जा सकते हो जॉब पे। मैंने कहा यार ये क्या कह रही है, ऐसे हो सकता है? मैंने कहा फिर मुझे बता दो कैसे करना है। कुछ नहीं, she guided me within two hours मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीटेड। गुरुजी की कृपा देखिए, शुक्राना Guruji, within two hours my सारे documents got completed. I was ready to go tomorrow. मेरा दिल तो धक धक हो रहा था कि भाई फर्स्ट टाइम जा रही हूँ, क्या होगा, काम आएगा नहीं आएगा, क्या है यहाँ पे डेंटल हाइजीनिस्ट क्या करती है क्या नहीं करती, मुझे कुछ नहीं। उसने जो मुझे पे रोल ऑफर करी, मेरे पास एक ऐप भेजा, उसने मुझे पे रोल ऑफर करी, it was very good pay per hour. मैंने कहा इतनी कमाई मैं कर सकती हूँ, I am capable of this. मैं तो बड़ी सरप्राइज थी। मैंने कहा अच्छा, रात भर मैं सोई नहीं टेंशन के मारे कि अगले दिन काम पे जाना और फर्स्ट डे मेरा कैसा होगा। और हम मानेंगे संगत जी, जब मैं फर्स्ट डे गई वहाँ काम करने, इतना चिल्ड एनवायरनमेंट, इतना अच्छा डेंटिस्ट, कुछ नहीं, मुझे एक अपना पर्सनल रूम मिल गया। उसने मुझे बता दिया यहाँ ऐसे कंप्यूटर ऐसे यूज़ करना है, ये ऐप है, ऐसे नोट्स हैं, ऐसे पेशेंट आएंगे, ऐसे कुछ नहीं करना, बस हैंड स्केलिंग करनी है। मैंने कहा बस यही करना है, इसके लिए मैं इतना डर रही थी। और मेरा दिन इतना अच्छा गया, इतना अच्छा गया, एंड इतनी I got paid quite good amount of money for a single day. मुझे पता ही नहीं था कि as a dental hygienist you get paid so well. और बस क्या था, उसके बाद संगत जी गुरुजी ने मेरे रास्ते खोल दिए, लोकम काम मिल गया, डेली काम मिलने लग गया उस एजेंसी से, डेली मैं काम पे जाने लगी। I started earning very well. जहाँ मैं इतना परेशान थी कि मेरी नौकरी नहीं लगी, नौकरी नहीं लगी, गुरुजी ने ऐसे ब्लेस किया कि भाई पैसे ही पैसे हो गए हर तरफ से, अच्छी कमाई हो गई, कोई कमी नहीं, घूमना फिरना खाना पीना सब हो गया।
मैं गुरुजी की पूजा करती जाऊँ और गुरुजी मेरे सारे काम कराते जाएं। अब क्या हुआ, अब एक क्रिटिकल पॉइंट और आ गया कि काम नौकरी तो मिल गई थी पर वीज़ा का टेंशन थी। अब भाई जो वीज़ा की टेंशन है, वीज़ा ख़त्म हो जाएगा, अब कैसे वीज़ा होगा। तो वीज़ा एक्सटेंड करने के लिए मैंने एक और एक छोटा सा कोर्स ज्वाइन कर लिया कि मैंने कोर्स ज्वाइन कर लेती हूँ, अब P W D post study work visa भी लगता है तो उसके बेसिस पे मुझे दो साल का वीज़ा मिल जाएगा। तो मैंने एक छोटा कोर्स ज्वाइन कर लिया। कोर्स ज्वाइन कर लिया, वो वन ईयर का कोर्स था, वो भी साथ के साथ चल ही रहा था मेरे जॉब के साथ। तो जैसे ही वो कोर्स ख़त्म हुआ, मेरा post study work visa apply करना था। तो मैं सोची थी post study work visa apply तो कर लूँगी। मेरे ब्रदर ने भी post study work visa apply किया। मैंने कहा अगर टीयर टू वीज़ा मिल जाए तो कितना अच्छा होगा यार, टीयर टू वीज़ा मिल जाएगा तो पाँच साल बाद पीआर मिल जाएगी, पोस्ट स्टडी वर्क वीज़े तो ये काउंट ही नहीं होंगे ईयर्स। तो मैंने कहा, मैंने गुरुजी से तो मांगा था गुरुजी वीज़ा हो जाए, पर मैंने ऐसा कुछ मन में था मेरे, पर मैंने ऐसा कुछ डेलिबरेटली नहीं मांगा था कि गुरुजी दे दो दे दो दे दो, नहीं। पर गुरुजी तो जब ब्लेस करते हैं संगत जी, आपको पता ही है गुरुजी की ब्लेसिंग अनोखी है। गुरुजी ने ऐसे ब्लेस किया, आप मानोगे, मैं लोकम जहाँ काम करती थी वहाँ एक प्रैक्टिस मुझे मिला मेरे घर के पास, डेंटल प्रैक्टिस बूशी हीथ, वहाँ मैंने ज्वाइन किया हुआ था। उन्होंने मुझे परमानेंट हायर कर लिया था विद इन सिक्स मंथ्स। तो वहाँ मैंने उनको वीज़ा की बात करी, उन्होंने कहा कि yes we can offer you visa, कोई दिक्कत नहीं है, पर हमारे पास लाइसेंस नहीं है। तो मैंने उनको बताया कि मैंने क्या गुरुजी ने बतलवाया कि ऐसे ऐसे लाइसेंस अप्लाई करो फिर ताकि आप मुझे वीज़ा मिल जाए, मेरा वीज़ा ऐसे आप फिर मुझे स्पॉन्सर कर सकते हो। तो उन्होंने कहा ठीक है, we will apply. तो इतने अच्छे लोग मिले मुझे, उन्होंने मेरा, आप मानोगे संगत जी, मेरा मार्च में वीज़ा एक्सपायर हो रहा था, पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा मैंने अप्लाई करना था। मार्च में एक्सपायर होने से पहले ही उनका लाइसेंस आ गया और एक्सपायर होने से पहले उन्होंने मुझे टीयर टू वीज़ा दे दिया। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। एक कंट्री में जहाँ मैंने इतना बड़ा स्टेप लिया, डिसीजन लिया अपनी लाइफ का आना, वहाँ पे वीज़ा मिलना, जॉब मिलना, एक अच्छी अर्निंग मिलना is just next to impossible. क्योंकि मेरा भाई भी यहाँ पे टू थाउजेंड से मेरे से पहले है और उसका अभी तक वीज़ा नहीं है, वो अभी भी पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा पे ही है। नहीं मिलता संगत जी, इन इस कंट्री में it's not easy to survive, नहीं मिलता वीज़ा, इतनी ईजीली नहीं मिलता। और इतना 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 शुक्राना गुरुजी का कि मतलब लाइफ की इतनी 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 बड़ी इतनी बड़ी उन्होंने मुसीबतें निकाल दी, इतनी बड़ी मुसीबतें निकाल दी। उसके बाद तो बस गुरुजी की कृपा होती ही गई, होती ही गई, होती ही गई। और जो मेरे हस्बैंड का जो था उसका भी मैं एक अलग से सत्संग करूँगी, वो तो एक पूरा ही एक अलग और एक बहुत ही बड़ा सत्संग होगा जब वो हो जाएगा। पर इवेंचुअली गुरुजी ने मुझे मेरे हस्बैंड और उनके जो इन लॉज, मेरे जो इन लॉज हैं, इन सबसे भी मेरा छुटकारा करा दिया, मुझे डिवोर्स इतनी ईजीली मिल गया, जो कि एक इम्पॉसिबल चीज़ है, वो भी एक फॉरेन कंट्री में is just next to impossible. वो एक मेरा अलग ही बड़ा सत्संग होगा, क्योंकि उसमें तो बहुत ही ज़्यादा। अब रिसेंटली आप मानेंगे संगत जी, अब मैं रिसेंटली इंडिया होके आई और अब जब ये मेरा डिवोर्स विवोर्स का सब चल रहा था, इंडिया गई, मम्मी पापा से मिली, फिर जब वापस आई तो अब हस्बैंड साथ नहीं थे, तो I was very depressed. भी रिसेंटली 2022 की बात है, तो I was very depressed. तो जनवरी फरवरी मैं बहुत डिप्रेस थी। I was like, जैसे कहते हैं ना, पोस्ट पोस्ट सेपरेशन एनजाइटी हो जाती है, वो टाइप का एनजाइटी एंड डिप्रेशन कुछ ऐसा सा हो गया कि बस मैं घबराऊं कि गुरुजी ने वीज़ा कर दिया, जॉब कर दिया, मुझे इतने बड़े एक दलदल में जो मैं फोर्टीन ईयर्स से फंसी हुई थी उससे भी निकाल दिया मुझे गुरुजी ने, इंडिपेंडेंट बना दिया। और अब मुझे अब यहाँ पे अकेले सर्वाइव करना है अपने बच्चों के साथ, will I be able to? क्योंकि आज तक मेरे I was like hundred percent dependent on my husband, सब कुछ उन्होंने करना, यहाँ तक कि फ़ोन भी मेरा चार्जिंग पे वो लगाते थे, क्योंकि he didn't want me to grow much. उनको था कि मैं कंट्रोल करके रखूँ सब कुछ, मेरे बैंक अकाउंट सब कुछ। He was that kind of person, very controlling and dominating. तो मेरा सारा काम उन्होंने करना, बैंक वैंक सब कुछ, मैं कुछ नहीं देखती थी। मेरा बस काम होता था काम पे जाना आना, अकाउंट में पैसे आ जाने, वो सब हस्बैंड ने देखना, मेरी कोई सिरदर्दी नहीं है, रेंट कैसे देना है क्या देना है, मैं कुछ नहीं देखती थी। और all of a sudden after getting divorce सब कुछ अपने सिर पे आ जाना, ऊपर से दो बच्चियाँ मेरे साथ हैं। I was so so tensed कि मैं दो महीने ऐसी डिप्रेशन में चली गई थी, काम पे जाती थी करती थी, बस I was just crying non stop. और मार्च, अभी रिसेंट की बात है, मार्च 2023 में गुरुजी ने मेरा ऐसा हाथ पकड़ा संगत जी, ऐसा हाथ पकड़ा, जो दो महीने जो मैंने सहा है ना, रोज़ रोना धोना, मैं इतनी वो हो गई थी, इतनी ज़्यादा डिप्रेस्ड हो गई थी। पंडितों के पास जाना, पंडितों को कॉल करना, इंडिया अपने एक फ्रेंड के थ्रू पंडितों को कॉल करना, कौन से रिंग पहनूं कि मोटिवेशन आए, कौन से रिंग पहनूं कि कि डिप्रेशन ना हो, पॉजिटिविटी आए। Like I spended lot of amount, like astrology, tarot card and these अटरम पटरम सारी चीज़ें मैंने अप्लाई कर ली संगत जी, सारी चीज़ें मैंने दो महीने जो डिप्रेस थी सारी चीज़ें मैंने अप्लाई कर ली। पर इन बिटवीन मैं गुरुजी से तो पूजा कर ही रही थी, पर गुरुजी से पूजा कर रही थी वो कनेक्शन नहीं हुआ था मेरा। और अब जो टाइम आया ना मार्च 2023, वो मेरा गुरुजी से डायरेक्ट कनेक्शन हुआ, क्योंकि मुझे तब गुरुजी ने एहसास दिलाया कि डायरेक्ट कनेक्शन होता क्या है। इससे पहले मुझे कुछ नहीं पता था डायरेक्ट कनेक्शन क्या होता है। तो मैं बस गुरुजी को मान रही थी, पूजा कर रही थी, गुरुजी मेरे सारे काम कर रहे थे, मैं बस गुरुजी को शुक्राना करे जा रही थी और मेरे मन में जो भी छोटी छोटी चीज़ें आती थी सब गुरुजी पूरे करे जा रहे थे, सब गुरुजी पूरा करे जा रहे थे। और मैं गुरुजी को रोज़ दिन रात बस शुक्राना करती थी, गुरुजी थैंक यू आपने मुझे इतना अच्छा दिन दिखाया, गुरुजी थैंक यू आप मुझे इस कंट्री में लाए, गुरुजी थैंक यू आपने मेरे बच्चों को इतना ब्लेस्ड किया, गुरुजी थैंक यू आपने मुझे मेरे बच्चों को इतनी अच्छी एजुकेशन दी, उनको इतने अच्छे कल्चर में लाया, उनको इतने अच्छे स्कूल एजुकेशन सिस्टम सब कुछ मिल रहा है, थैंक यू गुरुजी मुझे जॉब दी, थैंक यू गुरुजी मुझे वीज़ा दिया। मेरा बस यही चलता था, पर कनेक्शन डायरेक्ट नहीं था। पर ये जो दो महीने में डिप्रेस थी, तब गुरुजी ने देखा कि ये बहुत ही ज़्यादा मेरी बेटी डाउन जा रही है, अब इसका हाथ पकड़ के मुझे बाहर निकालना, इस मुसीबत से उभारना मेरी जिम्मेदारी है, वरना ये पूरी डूब जाएगी। गुरुजी ने मेरा ऐसा हाथ पकड़ा, मुझे ऐसे पॉजिटिविटी से भर दिया। मार्च से लेके अब अप्रैल हो गया, विद इन वन मंथ गुरुजी ने मतलब क्या क्या नहीं किया। ड्रीम दर्शन, विजन, पॉजिटिविटी, मैसेजेस। मेरा गुरुजी से कनेक्शन है जो वो तो मैसेजेस के थ्रू होता है। मतलब मैं व्हाट्सएप ग्रुप में हूँ, वहाँ पे रोज़ सुबह मुझे मैसेजेस आते हैं, मुझे पता ही मेरे लिए मैसेज है। इसी ग्रुप में मुझे कल मैसेज आया कि अब तो अपना सत्संग शेयर कर, बड़े बड़े सत्संग की वेट मत कर, वो तो जब होगा होगा, अभी से तू करना स्टार्ट कर। तो आप मानेंगे संगत जी, गुरुजी ने मुझे ऐसे यहाँ पे जब 2023 मार्च से मैं जब गुरुजी ने मुझे डायरेक्ट कनेक्शन किया, गुरुजी ने मुझे ड्रीम दिया। ड्रीम दर्शन में मैंने गुरुजी को कभी नहीं देखा, पर गुरुजी का स्वरूप देखा है। और आप मानेंगे, मैं जब से यहाँ हूँ ना London में 2021 से, तब से मैं ढूंढ रही हूँ कि मुझे कोई यहाँ पे गुरुजी के सत्संग कहीं तो होते होंगे, गुरुजी के संगत कहीं तो। मैंने बहुत बार ट्राई किया ढूंढने का फ़ोन पे ऑनलाइन कि कहीं तो होता होगा, गुरुजी के संगत तो होते ही होंगे। फिर मुझे लगा नहीं, London में कहाँ होते होंगे, यहाँ नहीं होंगे इतने फॉलोअर्स, यहाँ नहीं होंगे, इंडिया या बाकी कंट्रीज़, कनाडा वनाडा का तो सुना है, यहाँ का तो नहीं सुना कभी। बहुत ट्राई किया, फिर मैंने इतना ध्यान नहीं दिया, मैंने छोड़ दिया, फिर मैं बिजी थी अपने काम में। आप मानेंगे संगत जी, अभी भी मैं गुरुजी के जैसे फेसबुक में गुरुजी को हर जगह फॉलो करना, ये करना, इंस्टा पे भी। तो मैं एक दिन सुबह काम पे जा रही थी, तो मुझे सुबह सुबह, अभी मार्च की बात है रिसेंट, जब गुरुजी से कनेक्शन हुआ है मेरा, तब मुझे मैसेज आता है कि सत्संग इन मिल्टन कीन्स। मैंने कहा satsang in Milton Keynes, Milton Keynes तो ये रहा, मतलब यहाँ पे भी सत्संग होते हैं। ओ माय गॉड गुरुजी, अब आप मेरे से सत्संग में भी बुलाओगे। तो मैंने फटाफट उस मैसेंजर पे, उस ग्रुप में मैंने मैसेज किया कि London में कहाँ सत्संग होता है, प्लीज़ मुझे बताइए। तो उन्होंने मुझे फटाफट, इतनी अच्छी संगत है यहाँ की गुरुजी, संगत मैं बता नहीं सकती। उन्होंने फटाफट मुझे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लिया और उन्होंने बताया London में तो इतने बड़े हैरो आपके एरिया में इतने बड़े सत्संग होते हैं, 500-600 लोगों का ग्रुप है। अब उन्होंने मुझे ग्रुप में ज्वाइन कराया, आप मानेंगे। और सीधा मुझे 18 मार्च को सत्संग का इनविटेशन भी आ गया London में। And I was like Guruji आपके टाइमिंग्स, गुरुजी आपके टाइमिंग्स, मतलब गुरुजी के सारे टाइमिंग्स फिक्स हैं कि गुरुजी आपको कब कहाँ बुलाना चाहते हैं, कब सत्संग में बुलाएंगे। पहले ही मेक्स you ready कि तुम पहले अपने कर्मा काटो, मेरे से कनेक्ट हो, और जब तुम कनेक्ट होके जब when you are fully ready, तब गुरुजी ने मुझे यहाँ सत्संग बुलाया। और मैं जब दिसंबर में गई थी ना इंडिया, गुरु मैं बताना भूल गई संगत जी, तो मुझे गुरु ने Bade Mandir भी बुलाया था, तो मैं Bade Mandir में गई थी और Bade Mandir जाके इतने अच्छे दर्शन हुए। मैं वहाँ बाहर बैठी and I was just like crying crying for half an hour, half hour forty minutes, मुझे नहीं पता, मैं बस रो रही थी, पता नहीं क्या गुरु जी से सोल कनेक्शन था। बस मैं रोती गई, रोती गई, रोती गई, लंगर प्रसाद किया और आ गई। बहुत रोई, दिल खोल के रोई, गुरु जी को बहुत शुक्राना किया गुरु जी ने जो जो मुझे आज तक बख्शा है। Bade Mandir भी गुरु जी ने बुलाया, तब मुझे लग रहा था कि मैं टिकट करके गई हूँ, पर नहीं, मैं नहीं गई, गुरु जी का बुलावा था, ये मुझे अब रियलाइज़ हुआ। तब तो मुझे लग रहा था मैं टिकट करके दिल्ली जाके स्पेशल देख के आई हूँ, पर ऐसा नहीं है, गुरु जी ने मुझे बुलाया, मैंने नहीं, मैं नहीं गई। तो बस यहाँ पे फिर गुरु जी ने मुझे सत्संग का भी बुला लिया। अब एक और गुरु जी की ब्लेसिंग देखिए, मैंने कार बुक करी हुई थी अपनी अक्टूबर से कि कार आए, कार आए, कार आए। मेरी कार नहीं आ रही थी। मुझे पहले था कि मार्च और अप्रैल में मेरी कार मुझे डिलीवर हो जाएगी। फिर मुझे मैसेज आया कंपनी से, टोयोटा कंपनी से, कि नहीं आपकी कार तो जून में आएगी, और मैं बड़ी स्ट्रेस थी। तो फिर गुरुजी ने एक दिन मैं काम पे थी, मेरे दिमाग में डाला कि तू जा, ये कार कैंसिल करा और जो कार मिल रही है वो उठा। मतलब मानेंगे सत्संग में बुलाने से पहले 18 मार्च को मैंने सत्संग में जाना है और 17 मार्च को मेरे पास कार आ जाती है। गुरुजी ने कहा कि अकेली अपनी दो लड़कियों को लेके कैसे जाएगी, इसको गाड़ी दे दो। मतलब सत्संग बुलाने से पहले गुरुजी ने सत्संग में जाने का इंतज़ाम तक कर दिया कि मुझे कोई तकलीफ़ ना हो। और जिस दिन सत्संग था उस दिन ट्रेन स्ट्राइक था, पूरा London में ट्रेन स्ट्राइक था। अगर मेरे पास कार ना होती मैं जा नहीं सकती थी संगत जी, मुझे कोई मीन्स ऑफ कन्वेंस नहीं था, कोई ट्रांसपोर्ट कुछ नहीं था, ट्रांसपोर्टेशन सब बंद था उस दिन, it was a complete strike. और I was so lucky, मतलब गुरुजी ने ऐसे कराया, मुझे शोरूम गया और इंस्टेंट जो कार अवेलेबल थी, चाहे वो सेकेंड हैंड थी पर 2020 मॉडल थी, सेम फीचर, सब कुछ सेम, कलर भी सेम जो मेरे पुराने कार में था, सब मिल गया। और मुझे सत्संग में अटेंड हो गया, बहुत अच्छे दर्शन है, बहुत अच्छा सत्संग था। फिर अब धीरे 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 मुझे पहले सत्संग सुनने का भी मुझे नहीं पता था, कि मुझे कोई आइडिया नहीं था कि ऐसे सत्संग भी होती है कोई चीज़।
गुरुजी ने मुझे धीरे धीरे सब रियलाइज़ कराया कि सत्संग भी है। मैं फिर धीरे धीरे सत्संग भी सुनना स्टार्ट हुई, मुझे समझ आई। फिर गुरुजी ने मुझे धीरे धीरे बताया, मैं जल प्रसाद तो शुरू से ही भोग लगाती हूँ, गुरु शुरू से ही हम जल प्रसाद रात को रखते हैं, तांबे के लोटे में सुबह पीते, पर उसको कैसे करना है, कैसे उसको धोना है, मैं पहले साबुन से धोती थी, उन्होंने ये भी बताया कि पहले उसको तांबे के लोटे को नींबू से करना है, उससे नहीं करना, वो भी मैंने सीखा। गुरुजी ने मुझे धीरे धीरे चाय प्रसाद का भी भोग लगाने को बोला। मैं गुरुजी को चाय प्रसाद मांगा, अब चाय प्रसाद भोग लगाती हूँ। लंगर प्रसाद का करना है, पर ये कि I am Bengali तो मैं नॉन वेजिटेरियन हूँ, तो मेरे घर में वेज जब बना, मुझे थोड़े सुच्चे बर्तन लाने हैं, मेरी मम्मी इंडिया से आ रही है, मैंने सुच्चे बर्तन मंगाए कि नॉन वेज वाले बर्तन में तो गुरुजी को बना के भोग नहीं लगाऊंगी। कढ़ाई वो मंगाए हैं, नए बर्तन मंगाए हैं गुरुजी के लिए, वो जैसे ही आएंगे मैं गुरुजी को, मुझे पता है गुरुजी लंगर प्रसाद भी मांग बोल रहे हैं कि दे, अब मैं वो भी स्टार्ट करूँगी। जब जब वेज तो एक टाइम बनता ही है, वो गुरुजी को मैं भोग लगाऊंगी, जैसा भी बनेगा जो भी बनेगा। जैसे हम वर्किंग यहाँ पे इतना टाइम नहीं मिलता कुकिंग का, पर जब भी मिलेगा एक टाइम तो मैं भोग लगाऊंगी। वो भी गुरुजी ने मुझे सिखाया। गुरुजी ने मुझे चाय प्रसाद का भी सिखाया, गुरुजी ने मुझे सत्संग का भी सिखाया, गुरुजी ने मुझे डायरेक्ट कनेक्शन का भी सिखाया। और गुरुजी मुझे विजन्स देते हैं कि what will happen. वो मेरा एक अलग ही सत्संग है, वो जब वो तो एक बहुत बड़ा सत्संग बनेगा जब मेरा <laughs> पूरा हो जाएगा, वो तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। पर सत्संग सुनाने सुनने का भी गुरुजी ने बताया कि तू सत्संग सुन, यहाँ से तुझे आंसर्स मिलेंगे। और रोज़ सुबह मैं उठती हूँ, गुरुजी के मैसेजेस पढ़ती हूँ, गुरुजी मुझे मैसेजेस के थ्रू मेरे साथ बात करते हैं। आप मानेंगे नहीं संगत जी, रोज़ के इतने सत्संग है। गुरु मैंने एक सत्संग सुना कि गुरुजी का जो लकी नंबर है सेवन है, गुरुजी का जो लकी नंबर सेवन है, और मुझे जो कार मिली उसका नंबर था L M seven zero O F C. उसमें मतलब सेवन और जीरो दो ही नंबर था, मतलब this is a blessing, my car is a blessing of Guruji, it is blessed with seven number. फिर एक दिन मैं सत्संग सुन रही थी ऐसे ही नंबर्स के ऊपर, तो मैं जिम से आते आते देख रही थी, तो मैंने मेरा ध्यान गया मेरे घर के नंबर पे, and it's one three three. I thought oh my God, Guruji मुझे सत्संग सुनाते हैं और सत्संग में से ही मेरा ही कुछ और बन, मेरा ही एक सत्संग निकल आता है कि गुरुजी ने जो मुझे घर ब्लेस किया है यहाँ London में, वो भी सेवन नंबर है। और गुरुजी ने मुझे अपने बर्थडे पे भी एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग दी है, वो मेरी लाइफ की सबसे बड़ी ब्लेसिंग है, वो मैं अपने नेक्स्ट सत्संग में शेयर करूँगी जब ये वाला कंप्लीट हो जाएगा। वो तो एक बहुत ही बड़ा सत्संग है, वो सत्संग मेरा कंप्लीट हो जाए तो मैं तो घर पे भी सत्संग कराऊंगी। अभी तक मैंने घर पे नहीं सत्संग कराया क्योंकि मेरा छोटा घर है, अभी मैं सोच कराऊंगी पर पता नहीं मुझे कैसे कराना है, वो भी गुरुजी कराएंगे जब टाइम है, तो मैं क्या कराऊंगी, मैं हम तो कुछ होते ही नहीं कराने वाले, गुरुजी ही कराएंगे। अब मेरी डेली गुरुजी से डायरेक्ट कनेक्शन यही है कि मैं प्रेयर करती हूँ डेली, मुझे गुरुजी कुछ ना कुछ मेरे फ्यूचर का छोटा छोटा विजन दिखाते हैं। गुरुजी मैं जब होती हूँ गुरुजी मुझे चट रिप्लाई कर देते कि देख मैंने बताया ना तुझे, चट किसी ना किसी तरीके से। टेलीपैथी नहीं हुई मेरी अभी तक, मुझे गुरुजी के ऐसे डायरेक्ट आवाज़ नहीं आती जैसे सब संगतों को आ जाती है, डायरेक्ट उनको सुनाई देती है गुरुजी, वो चीज़ नहीं है। ड्रीम में भी मैंने अभी तक गुरुजी को नहीं देखा, पर गुरुजी को मैं स्वरूप देखा है गुरुजी का। एक बार गुरुजी को ग्रीन चोले में देखा था, वो कुछ मेरे ऊपर से जादू टोने का कुछ निकाल रहे थे, अब वो मुझे पता नहीं क्या था, पर उन्होंने कुछ तो कष्ट काटा था। वो एक बार देखा था, उसके बाद से मेरी लाइफ में सारी पॉजिटिविटी आई, वो डिप्रेशन वाली चीज़ें हट गई, तो मुझे नहीं पता वो क्या था, क्या कष्ट था। हाँ, एक बार मैं सो रही थी, अभी की बात है, तो मुझे ऊपर एक छोटा सा एकदम से आँख खुली मेरी और मुझे ऐसा लगा गुरुजी के छोटा सा वो एक आकार सा बना हुआ है। मैं देखा, जय गुरुजी बोला और फिर ऐसा लगा गुरुजी ने मेरी आँख बंद करके मुझे सुला दिया। ऐसे ऐसे छोटे छोटे विजन्स देते गुरुजी की खुशबू। हाँ जी संगत जी, गुरुजी की खुशबू आप मानेंगे नहीं। मैं एक दिन सत्संग सुन रही थी, मुझे नहीं पता था कि गुरुजी की फ्रेगरेंस ऐसे आती है। गुरुजी की फ्रेगरेंस ऐसे रोज़ की होती है, मुझे ऐसा नहीं पता था। अब सत्संग सुन सुन के ही बहुत नॉलेज मिल रही है। तो मैं आई, मैंने अपने बच्चों को बोला आपको पता है बेटा जब गुरुजी होते हैं ना जहाँ पे, वहाँ पे ऐसे गुरुजी की फ्रेगरेंस आती है। तो बच्चे कहते मम्मी सच्ची? मैंने कहा हाँ मम्मी, आप जब आज काम पे गए ना स्कूल जाने से पहले, हम दोनों को इतनी स्ट्रॉन्ग रोज़ की स्मेल आई पूरे घर में, आप पूछो मत, हम दोनों जाके देख रहे थे मम्मी ने मंदिर में कोई धूप तो नहीं जलाया जिसमें रोज़ की स्मेल आ रही है। मैंने कहा अच्छा बेटा सच्ची आपने मुझे बताया नहीं? कहता हमें पता ही नहीं कि रोज़ की स्मेल आती, इतनी खुशबू थी। मतलब गुरु, मैं अकेली हूँ तो मुझे अपने बच्चों की भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अब तो मैं पूरी निश्चिंत हूँ, मुझे पता है कि जब मैं काम पे चले जाती हूँ गुरुजी मेरे बच्चों के साथ होते हैं, वो मुझे उनको स्कूल तक लेके जाते हैं, उनको स्कूल से वापस भी लेके आते हैं, पूरा दिन मेरे बच्चों के साथ होते हैं। मुझे उनकी टेंशन नहीं कि मुझे अब लगता ही नहीं, पहले मैं जो डरती थी मैं अकेली हूँ कैसे सर्वाइव करूँगी, अब मुझे कोई डर ही नहीं लगता। मुझे लगता है कि नहीं गुरुजी मेरे साथ हैं, गुरुजी हर टाइम मेरे बच्चों के साथ हैं, मुझे कोई डरने की ज़रूरत ही नहीं। अब तो मैं इतनी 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 कॉन्फिडेंट हूँ, इतनी कॉन्फिडेंट हूँ, किसी चीज़ से डर ही नहीं लगता संगत जी, किसी चीज़ से डर नहीं लगता। मुझे पता है अब तो मैंने पूरा पहले जो पंडितों पे एस्ट्रो ये सब कर लिया, अब तो गुरुजी का मैसेज आता है तूने कर लिया जितना तूने करना था, अब तो छड़ दे, मेरे ते छड़ दे, तूने पियो मनिया है, मेरे ते छड़ दे, जो करना है मैंने करना है, अब तो बैठ और देखी जा मेरी प्लानिंग, तो देखी जा कमाल। बस मुझे जिस दिन से ये <laughs> मैसेज पड़ा है मैंने कहा अब छड़ दिया गुरुजी सब कुछ, आप भी छड़ दिया, आप ही करोगे अब सब कुछ, मैंने कुछ नहीं करना, मैंने बस बैठना है और देखना है और एंजॉय करना है। मुझे पता है क्या होने वाला है आगे, मुझे विजन्स दे दिए मेरे गुरुजी ने, मुझे ड्रीम्स भी दे दिए मेरे गुरुजी ने। मेरी एक फ्रेंड है वो भी गुरुजी को मानती है, वो भी फॉलोवर है, उसको तो बेबी नहीं हो रहा था सात साल से, उसने लगता है ट्वेंटी I V F fail हो चुकी हैं, ट्वेंटी सब कुछ, कितने उसने स्ट्रगल किए हैं, उसने गुरुजी ने उसको बेबी भी ब्लेस कर दी, वो भी बहुत एक गुरुजी की फॉलोवर है। मेरी स्कूल फ्रेंड है भावना आंटी, उससे ट्वेंटी ईयर्स से मैं डिसकनेक्टेड थी, पर अब गुरुजी ने अचानक से मुझे लास्ट ईयर फ्यू मंथ्स से उससे कनेक्ट किया है तो मुझे पता नहीं इसमें भी गुरुजी का एक बहुत बड़ी कोई प्लानिंग है, वो मुझे अभी नहीं पता क्या है, पर हाँ हम रोज़ बात करते हैं, गुरुजी की बातें करते हैं, सत्संग शेयर करते हैं, वो भी बताती है, मैं भी बताती हूँ। हाँ जी सत्संग जी, एक और बात मैं बताना भूल गई। अभी रिसेंटली क्या होता है, मैं जिम जाती हूँ, मैं जिम जाके रोज़ सत्संग, पहले मैं जिम जाती थी गाने सुनती थी, गाने सुन सुन के मैं थी क्या लाइफ बर्बाद करती थी गाने सुन के, गुरु जी का सत्संग सुनो कितनी नॉलेज मिलती, अब पता चलता है। तो एक दिन मैं जिम जा रही थी तो मैं एक सत्संग सुन रही थी, वहाँ लोग कह रहे थे, एक अंकल जी थे वो कह रहे थे कि गुरुजी आप तो सबके घर में अमृत वर्षा करते हो, हमारे घर तो आज तक आपने अमृत वर्षा नहीं करी। तो गुरुजी उसको उनको बोलते हैं कि तू जा अपने घर में देख, तेरे घर में मैं कब से अमृत वर्षा कर चुका हूँ। तो वो अंकल जब देखते हैं उनके घर में ऑलरेडी सारे फोटो में अमृत वर्षा हो रखी है, तो उनको रियलाइजेशन ही नहीं होता। तो मैं सुनते सुनते आई, तो मैं रात को जैसे मंदिर बंद कर रही थी तो गुरुजी की फ़ोटो के आगे मत्था टेका, मैंने कहा मैं भी देखूँ अपने गुरु में किचन में एक स्वरूप है और मंदिर में किचन के स्वरूप के पास मैंने थोड़ा अच्छे से एनालाइज करके देखा, मैंने कहा नहीं यहाँ तो नहीं है। मैंने कहा ठीक है तो फिर हमारे घर अभी टाइम नहीं हुआ अमृत वर्षा का। तो फिर मैं अपने मंदिर के वहाँ पे आई और आप मानोगे संगत जी, इट्स जस्ट अनबिलीवेबल, अमृत वर्षा पूरे ड्रॉप्स गिरे हुए छोटे से स्वरूप से। वो मैंने अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे भी शेयर किया था अभी रिसेंटली, उन्होंने इंस्टा पे भी शेयर किया था। अब मुझे लगा यार ये क्या है गुरुजी, जो सत्संग सुनाते हैं वो मतलब मेरे डेली सत्संग से जुड़ा होता है और मुझे पता ही नहीं, जो सुनती हूँ वही मिल जाता है मुझे। जय गुरुजी, जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी सॉरी अगर मेरे से कोई भी गलती हुई हो मुझे क्षमा कर देना संगत जी। मैं अपना सत्संग यहीं समाप्त करती हूँ, बहुत लंबा हो गया है। गुरुजी के तो जितने मैं सत्संग करूँ उतने कम है, वो तो अनएंडिंग है, कोई एंड ही नहीं है इस चीज़ का। मुझे क्षमा कर दीजिएगा गुरुजी, प्रभु मेरे प्रभु मुझे क्षमा कर दीजिएगा, मेरे से कोई भी गलती हो, कोई भी गलती हो प्लीज़ मुझे हमेशा अपने चरणों में जोड़ के रखना, कभी मुझे अपने से दूर मत करना। जो भी गलती हो मुझे अपनी गलत सही मार्ग दिखाना, सही रास्ते पे लेके चलना, मुझसे कभी भी कोई भी गलती हो मुझे सही रास्ता दिखाना, कभी मेरा हाथ ना छोड़ना प्रभु, हमेशा मेरा हाथ थाम के रखना। मेरे पिता, मेरे दोस्त, मेरे सब कुछ आप हो, मेरे साथ ही सब कुछ आप हो। दिन रात मैं आपसे बात करना चाहती हूँ, सदा आपके साथ रहना चाहती हूँ। शुक्राना गुरुजी, प्रभु शुक्राना। थैंक यू संगत जी मेरा ये सत्संग शेयर करने के लिए। एक और सत्संग मैं बहुत जल्दी अपने आप लोगों के साथ एक बहुत बड़ा सत्संग शेयर करूँगी। Thank you Guruji, thank you Guruji, thank you sangat ji for listening me. Thank you Guruji, thank you.